Hello friends, welcome to my YouTube channel Kittu Ke funday. तो आज से हम जो है वो स्टार्ट कर रहे हैं HPSSB के जो computer बेस्ड जितने भी exams होते हैं उसमें जो computer पोर्शन आ रहा है उसको हम सॉल्व करेंगे, यहाँ पे उसकी हम प्रैक्टिस करेंगे। तो आज जो मैंने एग्ज़ाम पेपर यहाँ पे उठाया है वो है JOA IT का 939 जो पोस्ट कोड है। तो इसके हम इसमें जो है वो हर क्वेश्चन जो है वो डिटेल में करेंगे। हम आ, मतलब पांच क्वेश्चंस जो हैं वो हम डेली करेंगे इसके पोर्शन के। तो जो आपको आपके जो अपकमिंग एग्ज़ाम है, जैसे आपका 965 पोस्ट कोड है और भी अदर exams हैं, तो उसमें आपको जो है इनसे हेल्प हो जाएगी। मैं वही क्वेश्चन करवाऊंगी जो exams में आए हुए हैं और इसको थोड़ा सा हम डिटेल में करेंगे ताकि आपको जो है वो चीज़ें क्लियर हो जाएं। लेकिन फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में इसके बारे में पूछ सकते हैं। तो हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है decimal number system has how many digits. अब यहाँ पे पूछा गया है कि डेसिमल Number System जो है हमारा उसमें कितनी डिजिट्स होती हैं। तो आप हमेशा याद रखिए कि क्वेश्चन में जो एक क्वेश्चन होता है साथ में चार ऑप्शंस हैं, इन चारों ऑप्शंस में ही एक जो है वो हमारा करेक्ट आंसर है। करेक्ट आंसर है तो आपको या तो आप इसमें एलिमिनेशन मेथड लगा सकते हैं कि आपको बाकी पता है, या तो फिर आप इसमें चूज़ कर सकते हैं जो अगर आपको करेक्ट आंसर पता है। अगर नहीं पता है तो आपको बाकी तीन ऑप्शंस पता हों कि ये इसके आंसर्स नहीं हो सकते। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि डेसिमल Number System, अब यहाँ पे ये computer से रिलेटेड हमारा एग्ज़ाम है। तो डेसिमल Number System तो हमारे नंबर सिस्टम्स जो होते हैं वो बेसिकली जो होते हैं हमारे computer में वो होते हैं डेसिमल, डेसिमल Number System होता है, फिर हमारा होता है बाइनरी Number System, फिर हमारा होता है ये जो हम बेसिक होते हैं बेसिक वाले ऑक्टल Number System, और फिर हमारा होता है हेक्सा डेसिमल Number System. तो ये हमारे चार होते हैं। अब होता ऐसा है कि इन Number System, system में जो हमारा computer है वो सिर्फ हमारा जो है ज़ीरो वन ज़ीरो वन के फॉर्म में ही वो जो है हमारा डेटा पढ़ता है। उसको हमारी जो हम जैसे नॉर्मल लैंग्वेज यूज़ करते हैं, हिंदी इंग्लिश जो भी टाइपिंग करते हैं, उसको वो समझ में नहीं आता है। वो हमारे लेवल की एक लैंग्वेज है जो हम इंसानों को समझ आती है या फिर जो भी computer ऑपरेट कर रहा है उसको समझ में आती है। लेकिन computer जो है वो बेसिक जो है हमारा वो बाइनरी Number System में ही काम करता है। तो डेसिमल Number System में जो हमारे डिजिट्स आते हैं वो आते हैं हमारे, जैसा कि हम नॉर्मली अपनी गिनती जो हम ज़ीरो टू नाइन पढ़ते हैं, तो यहाँ पे zero one two three four five six seven eight nine, ठीक है। तो यहाँ पे हो गए हमारे zero to nine is equal to, ये हो गए हमारे यहाँ पे टेन डिजिट्स, ठीक है। तो ये हमारे टेन डिजिट्स हैं। तो डेसिमल Number System में हमारे जो हैं वो टेन डिजिट्स होते हैं। तो डेसिमल Number System का हम बेस वैल्यू भी टेन बोल देते हैं। इसी तरीके से जब बाइनरी की बात होती है तो इसमें सिर्फ दो ही डिजिट्स आते हैं, ज़ीरो एंड वन। तो इसका बेस वैल्यू जो है हम टू लेते हैं। इसी तरीके से जो हमारा ऑक्टल नंबर है तो उसमें वैल्यूज़ आती हैं हमारी zero one two three four five six and seven. यहाँ पे सेवन तक आ गया। तो यहाँ पे ये जो बोल रहा है कि मतलब यहाँ पे देखो आप, तो इसका बेस वैल्यू आ गया हमारा एट, ठीक है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि इनका बेस वैल्यू क्या है या इसमें कितनी डिजिट्स होती हैं। तो हमारा यहाँ पे डेसिमल, बाइनरी एंड ऑक्टल हो गया। अब हम देखते हैं हेक्सा डेसिमल। तो हमारा ये जो है वो है हेक्सा डेसिमल। तो इसमें क्या है, ये हमारा सबसे वाइडली जो है यूज़ होता है। ये इसलिए है क्योंकि जब हम बाइनरी को ज़ीरो वन ज़ीरो वन की फॉर्म में लिखते हैं तो वो बहुत लंबा चला जाता है, तो ये उसको जो है छोटा कॉम्पैक्ट साइज़ में कर देता है। तो हम देखते हैं कैसे। तो ये ज़ीरो टू जो है हमारा नाइन, ये हमारी होगी टेन डिजिट्स। तो टेन तक की वैल्यू को तो ऐसे ही उठाता है ये, सॉरी नाइन तक की वैल्यू को ज़ीरो टू नाइन ये टेन डिजिट्स होगी। लेकिन अगर हमने टेन को लिखना है तो ये इसको ए उठाएगा, इलेवन को बी से प्रेजेंट करता है, रिप्रेजेंट करता है ये, ट्वेल्व को सी से, थर्टीन को डी से, फोर्टीन को ई से एंड फिफ्टीन को एफ से। तो इसमें जो है हमारी ज़ीरो टू फिफ्टीन डिजिट्स चलती हैं, पर ये फिफ्टीन जो है वो डिजिट नहीं है। यहाँ पे डिजिट सिर्फ हमारे नाइन, नाइन तक आती हैं, शेष जो बचते हैं वो हमारे लेटर्स आते हैं। हम इसको ऐसे बोल सकते हैं zero to nine plus A to F. तो अगर हमें कोई भी, सॉरी, अगर हमें यहाँ पे कोई भी Number System आ जाता है कि आ, कोई भी हमें डिजिट दे दी जाती है और पूछा जाता है कि ये इस Number System में वैलिड है या कोई भी हमें ऐसा नंबर दे दिया जाता है, तो हम जो है वो इस रेंज के अकॉर्डिंग जो है वो उनका, चाहे वो नंबर हमारा बाइनरी का हो या फिर हेक्साडेसिमल हो, ऑक्टल हो, डेसिमल हो, तो ये हम यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये जो है मैंने आपको Number System का जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो मैंने यहाँ पे आपको बताया है। अब चलिए हम चलते हैं अब हमारे क्वेश्चन की तरफ वापस। तो हमारा क्वेश्चन है कि डेसिमल Number System में कितने डिजिट्स होती हैं। तो हमने यहाँ पे पढ़ लिया कि हमारे जो डेसिमल Number System में होती हैं ज़ीरो टू नाइन, मतलब टोटल हो गई टेन डिजिट्स। तो इस ऑप्शन का, इसका क्वेश्चन का आंसर हो गया हमारा टेन। और साथ ही हम देख रहे, देख लेते हैं कि दो डिजिट्स जो हैं वो हमारी कौन से Number System में होती हैं, तो वो हमारा हो जाएगा बाइनरी Number System. नाइन वाला ऐसा कोई Number System नहीं होता है, और सिक्सटीन वाला जो हमारा हो गया वो हो गया हमारा हेक्सा डेसिमल। ठीक है, हम इसको बोल सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे ज़ीरो टू नाइन ही डिजिट्स यूज़ करते हैं, आगे की वैल्यूज़ को हम जो है वो अल्फ़ाबेट से इंडिकेट करते हैं। ठीक है, तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। अब चलिए चलते हैं हमारे सेकंड क्वेश्चन की तरफ कि the value of one zero one zero two in decimal number system is. तो इसमें पूछा है, अब यहाँ पे आप देखें कि यहाँ पे जो नंबर लिखा है वो हमारा लिखा है ऐसे वन ज़ीरो वन ज़ीरो टू। तो ये जो टू जो मैंने आपको अभी बेस वैल्यू बताई ना, तो ये बेस वैल्यू, ये बेस वैल्यू जो है ये इंडिकेट कर रही है कि ये नंबर जो है वो हमारा बाइनरी में है। ये हमें क्या इंडिकेट कर रही है कि ये नंबर जो है वो हमारा बाइनरी Number System का है। तो इसको पूछा कि इस बाइनरी Number System की वैल्यू जो है वो डेसिमल Number System में हमारी क्या है। तो हम इसको जो है वो अब डिटेल में देखते हैं। यहाँ पे हमारा नंबर लिखा है, सॉरी, यहाँ पे नंबर लिखा है one zero one zero two. तो यहाँ पे जो है जब हम बाइनरी को हम डेसिमल में कन्वर्ट करते हैं तो यहाँ पे हम यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे जैसे हम स्कूल में पढ़ते हैं इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार ऐसा पढ़ते हैं। तो यहाँ पे जो सबसे लीस्ट इसको बोलते हैं हम एल एस बी, इसको बोलते हैं हम least significant, least significant bit. ये हमारी सारी बिट्स हैं, लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट, ओ सॉरी, और जो हमारा ऐसे था ना, और जो ये हमारा ये है इसको हम बोल देते हैं एम एस बी, इसको बोल देते हैं मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट। तो ये हमारा हो गया मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट। तो जब हमने इसको यहाँ पे देखना है तो हम इसको, इसने बोला है कि हमने इसको अब डेसिमल में कन्वर्ट करना है, मतलब कि ये कितना हो जाएगा अगर इसका बेस टेन हो जाए। हमने डेसिमल में देखना है तो यहाँ पे हम देखते हैं, तो जब भी हम किसी को, किसी भी Number System को दूसरे Number System में चेंज करते हैं तो हम सबसे पहले लास्ट से लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट से शुरू करते हैं। तो ज़ीरो से शुरू किया और इसको मल्टीप्लाई किससे किया, बेस वैल्यू, और ये कौन सी पोजीशन पे, हम इसको सबसे पहले ज़ीरो पोजीशन पे लेते हैं, प्लस वन है नेक्स्ट बिट, तो इसको मल्टीप्लाई किया हमने टू, और इस पोजीशन कौन सी है नेक्स्ट वन, ऐसे ही प्लस ज़ीरो इंटू टू की power two plus one into two की पावर थ्री। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं इसका वैल्यू जो आ गया ज़ीरो, इसका वैल्यू आ गया टू, इसका वैल्यू भी ज़ीरो और इसका वैल्यू आ गया एट। यहाँ पे टू प्लस एट हमारा हो गया टेन। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा टेन। डेसिमल Number System में जो इसका आंसर आ गया वो हमारा आ गया टेन। ठीक है, तो इसका ऑप्शन का आंसर है टेन। तो यहाँ पे मैंने आपको बोला कि या तो आप इसका करेक्ट आंसर निकाल देते तो आपको बाकी कंसीडर करने की ज़रूरत ही नहीं है, अगर आपको सही तरीके से जो है वो इसको कन्वर्ट करने आता है। तो ये हमारा आ गया डेसिमल Number System में। तो अब आगे पूछा है कि, अ, नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो है which of the following is not a valid hexadecimal number. तो हमने क्या पढ़ा था यहाँ पे जो है ये आ गया, ये हमारा कि हमें बताना है कि ये वैलिड है या नहीं। तो आपको मैंने बोला था कि जब हम वैलिड वाला हम तभी बता सकते हैं जब हमें उनका रेंज पता है। जैसे हमें पता है कि हेक्साडेसिमल में क्या होता है हमारा zero to nine digits and letters जो होते हैं वो हमारे होते हैं ए टू एफ। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पे कौन जो है वो इस रूल को तोड़ रहा है। तो बी ए डी ये भी करेक्ट है, बी ई जी एफ के बाद आता है जी, तो ये हमारा रॉन्ग है। यहाँ पे हम बाकी ऑप्शंस यहाँ पे सीधा ही यहीं से पता लगे, हमें बाकी ऑप्शंस देखने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अग-, अगर आप कॉन्फिडेंट नहीं हैं तो आप इस चीज़ को भी देख सकते हैं कि ये जो है हमारे ये वैलिड हेक्साडेसिमल नंबर है और ये नहीं है, तो हमारा यहाँ पे आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, जो कि वैलिड हेक्साडेसिमल नंबर नहीं है। चलिए अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number four. A binary number can be easily converted to equivalent hexadecimal number by forming groups of how many successive bits starting from LSB. LSB मैंने आपको भी बताया कि लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट, जैसे ये था one zero one zero two, हमने इसी को कंसिडर कर लिया कि ये बाइनरी नंबर मान लीजिए जो क्वेश्चन में पूछा था हमें यहाँ पे वही है बाइनरी नंबर। अब इसको ईजिली कन्वर्ट करना है इक्विवेलेंट हेक्साडेसिमल नंबर में, तो इसके दो तरीके हैं, ठीक है। तो पहला हमने इसको देखा कि इसको हमने डेसिमल में चेंज किया तो वो आ गया हमारा टेन, टेन आ गया, हमने अभी अभी सॉल्व किया था। तो टेन को हम हेक्साडेसिमल में, तो यहाँ पे आ गया आपका बाइनरी, टू से आपने डेसिमल में कन्वर्ट किया और डेसिमल से आपने इसको हेक्साडेसिमल में आपने इसको कन्वर्ट किया।
तो हेक्साडेसिमल में तो आपका टेन जो है वो ज़ीरो टू नाइन तो हमारे डिजिट्स होते हैं, टेन को हम जो है वो ए से इंडिकेट कर देते हैं, ठीक है। आप ऐसा भी कर सकते हैं, ये तो हमारे पास डिजिट्स ही फोर थी, एक तो आप कन्वर्ट कर लिया इसको एक ए लिख दिया और साथ में बाहर लिख दिया आपने सिक्सटीन, क्योंकि हेक्साडेसिमल नंबर का बेस वैल्यू हमारा जो है वो है सिक्सटीन। लेकिन अभी यहाँ पे तो चार ही डिजिट्स थी वन ज़ीरो वन ज़ीरो, लेकिन अगर हमारा ज़्यादा है नंबर हमारा बड़ा है, जैसे हम यहाँ पे ले लेते हैं मानिए one zero one zero one zero, इसको हमने बताना है कि ये कितने में है, सॉरी, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि वन ज़ीरो वन ज़ीरो, यहाँ से हमने इसको हम देखते हैं हम फोर डिजिट्स में लेते हैं, ठीक है। तो फोर डिजिट्स में इसका जो है वो टेन बन रहा था और टेन को हमने ए को ले लिया सिक्सटीन। लेकिन अगर इसी में एक डिजिट हम एक्स्ट्रा लगा देते हैं तो हम इस चीज़ को कैसे करेंगे, तो हम इसमें लास्ट की फोर डिजिट्स को उठा लेंगे और इसके आगे हम अपनी तरफ से हम पेयर बनाएंगे। यहाँ पे हम फोर फोर के पेयर बनाते हैं, ठीक है, फोर फोर के पेयर बनाते हैं तब इसको कन्वर्ट करते हैं। तो इसका वैल्यू आ जाएगा हमारा ए, और यहाँ पे जो है वो इसका, इसका जब हम देख रहे हैं तो ये ए की वैल्यू पड़ रही है ज़ीरो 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 वन, इसका वैल्यू कितना आ रहा है हमारा, इसका बनेगा डेसिमल में हमारा वन, ठीक है, क्योंकि वन इंटू टू की पावर ज़ीरो तो ये वन ही आ जाएगा। तो यहाँ पे वन ए और सिक्सटीन। तो हमारा मेन जो है इसको सॉल्व करने का कि आपको ये बताना था कि जो है हमारा जो है बाइनरी नंबर है उसको अगर इक्विवेलेंट हेक्साडेसिमल नंबर में हमें चेंज करना है तो हमें जो ग्रुपिंग होती है लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट से जो है हम शुरू करते हैं तो वो होती है ग्रुपिंग हमारी फोर की, ठीक है, तो फोर की। और अगर हमें बाइनरी में चेंज करना होता है तब हमें टू की आ, करते हैं क्योंकि ये ऑलरेडी बाइनरी में ही है, और अगर तीन का करना है तो हम ऑक्टल नंबर लेते हैं और तीन की ग्रुपिंग से हम ऑक्टल नंबर में कन्वर्ट करते हैं बाइनरी को, ठीक है। और अगर बाइनरी टू बाइनरी है और अगर फोर की ग्रुपिंग कर देते हैं हमारा तो आप हेक्साडेसिमल में पहुंच जाते हैं। आप इसको इस तरीके से भी याद रख सकते हैं कि जो हेक्साडेसिमल है उसका जो बेस वैल्यू है वो है सिक्सटीन, जो कि होता है टू की पावर फोर। तो ये फोर की ग्रुपिंग इसीलिए होती है, और जो ऑक्टल नंबर है उसका पावर होता है सिक्सटीन, तो इसका जो होता है वो होता है टू की पावर सॉरी इसका ऑक्टल का जो बेस वैल्यू होता है वो हमारा होता है एट, तो ये होता है टू की पावर थ्री। तो इस बेसिस पे इनकी ग्रुपिंग होती है, यह है इसका मेन लॉजिक। ठीक है, तो चलिए हम चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number five, what does M S B mean in binary number system. तो ये मैंने आपको अभी बताया कि ये होता है हमारा मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट। तो यहाँ पे आपको इसका फुल फॉर्म भी आ सकता है, तो आपको ये याद रखना है कि जब भी हमारी number system, binary number system है, कोई भी जो भी हमारा Number System है, जब हम एम एस बी या एल एस बी की बात करें तो वो होता है least significant bit and M S B होता है हमारा मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी इस वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। हम अब जल्द ही नेक्स्ट वीडियो के साथ आएंगे। ठीक है, thank you so much for watching my video.